इन्दवाद जिला जलपएगुडी नगरप कटा ब्लोग के अंतरगत नैसली चैवगान के लेंड कटा गाउं में रस्ता के बीच में नाला है और उसमें कलपट लगा हुआ नहीं है यहाँ पर करीबन 200 घर और 500 लोग रहते हैं सभी लोग नाला को पार होके आते जाते हैं कम से कम यहां तो दोसो घर हैं, और यही राष्टा से अना जाना करते हैं. काम जाने के लिए, या फेक्टरी जाने के लिए, या बगान में काम जाने के लिए अब बहुत अस्विधा होता है. ये समाशिया कब से हैं? ये समाशिया 2008 से. गाव वालों ने बताया कि पुल नहीं होने की वज़ा से नाला को पार करना बहुत ही अस्विदा हो रहा है इसी रास्ते से होकर लोग हॉस्पिटल ओफिस का बच्चे लोग इसकूल आधी इसी नाला को पार करके जाते हैं वर्षाकाल में तो इस नाला को पार करना बहुत ही अस्विदा हो जाता है क्योंकि यहाँ पेपायर पिशलने लगता है और गिरने का डर रहता है बारिश का मसमें तो अनिक ही तपली खोता है, इसमें ज्यादे शिली खोता है, कोई गीर जाता है नाला में, ना ग्रिन का पानी अतना इस्प्रिट होता है कि आदमी को मार गिरा देता है पंचेत में इसके बारे में जानकारी दिये थे? पंचेत में जानकारी तो हमें डे चुके हैं फिर भी पंचेत तो कोई द्योस्तर नहीं करता है मैं अपील करती हूँ कि जल से जल यहाँ पे कलपट बनाने की क्रिपा करे पंचेत प्रधान रिंकुनाग मुबाइल नमबर डबल नाइन डबल थरी 183906 मैं सुसान तीन वर पच्छिम बंगाल जिला जल पे गुरी इंडिया अनहट के लिए